जै जै श्री सीताराम, जै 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 बजरंगवली, प्रियभक्तों, आप सभी का हनुमान ज्योती चैनल पर एक बार फिर स्वागत है प्रियभक्तों, हनुमान चालीसा की चौपाया स्वन्य में ही सिध्ध एवं दिव्य मंत्र है बल, बुद्धी, और विद्या, तीनों के ही देवता भगवान हनुमान जी हैं, जो कि कल्यूग में भी जागरत देवता है, बलकि ऐसा कहा जाता है जितने भी मंत्र है उन सभी मंत्रों की शक्ती के बल हनुमान चालीसा में ही विराजमान रहती है बहुत सारे लोग हैं जो हनुमान चालीसा की चौपायों को अपने जीवन में पढ़ते भी हैं और इसके अनेकों लाब भी उठाते हैं लेकिन आपको ये भी बता दे कि हनुमान जी की सिध्ध चौपायों से इस दुनिया की ऐसी कोई भी परेशानी नहीं है जो समाप नहो तो आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसी दो दिव्य चौपाय के खास प्रयोग के बारे में बताएंगे जिसका प्रयोग अगर आप अपने जीवन में करते हैं तो संकट मोचन श्री बजरंग विली जी महाराज की इस परम शक्तिशाली चौपाय के प्रभाव से आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं रह जाएगी बड़ी से बड़ी परेशानी वसंकट आने से पहले ही नश्ट हो जाएंगे इसलिए भक्तों इस चमतकारी चौपाई का प्रयोग वे लोग जरूर करें जिनके जीवन में परेशानियां हमेशा बनी रहती हैं घर में हमेशा क्लेश बना रहता है कार्य बनते बनते बिगड से समझें क्योंकि इसमें बड़ी महत्वपूर्ण बातें आपको बताई जाने वाली हैं लेकिन इससे पहले भगवान राम को नमस्कार कर लें वीडियो को लाइक करके कमेंड बॉक्स में जैश्री सीता राम जैबजरंग विली अवश्य ही लिख दें जिससे हनुमान जी क क्रिपा आपपर हमेशा बनी रहे अगर आप अपने जीवन में कोई भी पूजा पाट बिल्कुल भी नहीं करते हैं लेकिन इन चौपायाँ को रोज पड़ते हैं तो इससे सबी पित आपकी रक्षा करते हैं सबी कुल देवी कुल देवता आपकी मदद करते हैं और सबी नौग रह आपके अनुकूल हो जाते हैं क्योंकि हनुमान जी से सभी नौग रह भी बंदे हुए रहते हैं इसलिए नौग रह भी ऐसे व्यक्ति का कोई भी अनिश्ट नहीं कर पाते आज के इस वीडियो में जो प्रयोग और उपाए हम आपको बताएंगे वह इतना ज्याद दबा कर रखें जिससे की हर वीडियो आपको समय पर और सबसे पहले मिला करें तो भक्तों आपको बता दें कि अगर आप अपने जीवन में बहुत ज्यादा परेशान हैं तो ऐसी परेशानियों का एक मात्रहल सिर्फ और सिर्फ हनुमान जी के पास है संकरत मोचन श्री दिव्य चौपाई मुख से निकलते ही जीवन की हर परेशानिया तुरंथी दूर कर देती है और आपके कटिन से कटिन कार्य भी श्री हनुमान प्रभू की कृपा से तुरंथी बनने लगते हैं तो आईए जानते हैं इस दिव्य चौपाई और उसके प्रयोग के बारे में इस प्रयोग को करने के लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि आपको एक तांबे का लोटा लेना है फिर उसमें जल भर देना है अपने घर के मंदिर में भगवान हनुमान के चरनों में जल को स्थापित करके घी का दीपक जलाना है फिर प्रभू हनुमान जी का ध्यान करके आसन पर बैटकर शांत मन से आपको हनुमान चालीसा का पार्ट करने के बाद इस चमतकारी दिव्य चौपाई का 108 बार जाप करना है ये किसकिंदाकान की सबसे शक्तिशाली चौपाई है कवंसो काजकतिन जगमाही जो नहीं हो तात तुम पाही इस चौपाई का रोज 108 बार से आपकी हर समस्या का समाधान होना चालू जाएगा दूसरा उपाई यदि कोई व्यक्ति बहुत गंभीर बीमार है तो हनुमान चालीसा की इस सिधर चौपाई ना से रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत वीरा जपते हुए लोटे में रखे जल में फूक मारते जाए उसके बाद रोगी को ये जल पिला दें ऐसा नित्य निरंतर करने से रोगी को आराम मिलना चालू हो जाएगा इन सिधर उपायों को करने से आपकी सबी समस्याओं और कष्टों का समाधान स्वता ही होने लगेगा और प्रभू श्री हनुमान जी की कृपा से आपके जीवन में हमेशा चमतकार ही होगा भक्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट में जै श्री राम जै हनुमान जी जरूर लिखें धन्यवाद